सब्सक्राइब कीजिए होम स्टाइल किचन को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस वीडियो देखने के लिए हेलो दोस्तो स्वागत है आपका होम स्टाइल किचन में आज हम बनाएंगे कॉन चीज नगेट्स सबसे पहले एक बाउल में हम 200 ग्राम प्रोसेश चीज लेंगे ग्रेट कीवी उसमें हम एक कप बॉइल कीवे पोटेटो डालेंगे मैश्ड हों जो 3-4 कप बॉइल स्वीट कॉन डालेंगे 1-4 टी स्पून कालिमेट्स फोड़र डालेंगे नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और इन सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम इसे बेकिंग ट्रेया किसी भी फ्लैट सर्फेस पे निकाल लेंगे और रेक्टेंगल शेप देंगे और आप इसे जिस शेप में भी बनाना चाहिए उस शेप में बना सकते हैं अब हम इसे पीसे में कट करेंगे अब हम एक बॉल में आधा कप मैदा डालेंगे आधा कप पॉन फ्लोर डालेंगे वन फोर टीस्पून डाली मेर्च पॉडर डालेंगे नमक डालेंगे श्वादमसान तो टीसे में अधालेंगेस upgrading oke अधा थोड़ा करके पानी डालेंगे १र इसे मिक्स कर लेंगे कर पानी हम उतना ही डालेंगे जिससे ना तो यह ज्यादा पट्ला हो भूल और ना ही बहुत ज्यादा गारा sqot हो जैन अच्छे से और यह हमारा मैदे कॉन फ्लोर का घोल तैयार है अब हम एक एक नगेट का पीस लेंगे और इसे पहले मैदे के घोल में डिप करेंगे फिर इसे ब्रेट ट्रम्स में है अब इसे एक बार फिर मैदे के घोल में डिप करेंगे जिससे फ्राई करते समय चीज भाढ़ना निकले है अब फिर ड्रेड ट्रंप्स में ऐसे करके हम सारे नगेट्स कोट कर लेंगे और अब हम इन्हें 15 मिनट ले फ्रीज में रखेंगे आप इन्हें जिप लोग बैग में रखके दीफ फ्रीज कर सकते हैं एक महीने के लिए और जब भी बनाने हो तो 15-20 मिनट पहले निकालने है अब हम कडाई में तेल गरम करेंगे मीडियम फ्लेम पे अब हम इसमें नगेट्स जालेंगे और इन्हें डीफ फ्राइ कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक और ये देखें दोस्तो हमारे कॉर्ण चीज नगेट्स बनके तयार हैं वीडियो कर पसंद आए तो लाइक करना चैनल को सब्स्राइब करना और बैल आइकन को ज़रूर दबाना